Hello guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे banking of road का। सो, मान लीजिए कि हमारे पास एक कार है, आ, ये नहीं रियल वाले, और मान लीजिए कि वो बहुत ही हाई स्पीड से चल रहा है स्ट्रेट road पे, ऐसे जा रहा है एंड उसे टर्न लेना है। तो टर्निंग के टाइम में चांसेस है कि ये बाहर की तरफ स्किड कर जाए। अगर इसका स्पीड बहुत हाई है, बहुत ही हाई स्पीड से जा रहा है और उसी हाई स्पीड को मेंटेन करते हुए टर्न लेगा तो चांसेस है कि टर्निंग के टाइम में ये बाहर की तरफ ऐसे स्किड कर जाए। सो ये स्किड को प्रिवेंट करने के लिए क्या किया जा सकता है? एक तो हम कर सकते हैं कि ये road को थोड़ा और ज़्यादा रफ बना सकते हैं, फ्रिक्शन को बढ़ा सकते हैं, ताकि फ्रिक्शन बढ़ेगा तो स्किडिंग ऑफ कार को प्रिवेंट करेगा, वो रोकेगा, तो road को रफ बना सकते हैं। लेकिन road को हम रफ बनाएंगे तो एक सर्टेन लिमिट तक ही बनाएंगे, बहुत ज़्यादा रफ नहीं बना सकते हैं, क्योंकि अगर हम बहुत ज़्यादा रफ बनाएंगे तो जितने भी कार उस वहाँ से क्रॉस कर रहा होगा उन सब का टायर बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। सो एक लिमिट होगा, उस लिमिट से ज़्यादा हम रफ नहीं कर सकते road को। अपार्ट फ्रॉम that, ये road को हम ऐसे ना बना करके ऐसे बनाए होते, थोड़ा सा इंक्लाइन करके बनाए होते हैं। इससे फ़ायदा ये होता कि जब ये कार जब ऐसे स्ट्रेट आ रहा है और हाई स्पीड में टर्न लेगा तो उस समय स्किड करने की टेंडेंसी कम जाएगा, ये स्किड करने का जो यहाँ पे चांसेस होगा वो बहुत कम जाएगा। सो, मान लीजिए कि ये जो एंगल जितना हमने इंक्लाइन किया है road को हॉरिजॉन्टल के साथ में, उसे हमने थीटा माना है। सो, आइए इस derivation को देखते हैं। सो, ये road को जो हमने इंक्लाइन किया है, मान लीजिए कि ये एंगल थीटा पे है विद the horizontal. सो ये एंगल थीटा है, ये हॉरिजॉन्टल सरफेस था और road को हमने इंक्लाइन रखा है थीटा एंगल पे। और यहाँ पे एक कार है जिसका फ्रंट व्यू या फिर बैक व्यू हम शो कर रहे हैं। डायग्राम काफी गंदा सा बन रहा है, इग्नोर कीजिए। सो इस कार पे जो फोर्सेस लग रहा है उसे शो करते हैं। एमजी लग रहा होगा straight downward towards the centre of the earth. इसका जो स्किड करने की टेंडेंसी है वो बाहर की तरफ है, इस तरफ स्किड करने की टेंडेंसी होगा, जैसे कि अभी आपने देखा यहाँ पे। तो उस स्किड को प्रिवेंट करने के लिए जो फ्रिक्शन लगेगा वो इस साइड लगेगा, उल्टे डायरेक्शन में। सो स्किड करने की जो रोकने के लिए, स्किड, स्किड को रोकने के लिए जो फ्रिक्शन फोर्स लगेगा वो इस साइड लगेगा। अपार्ट फ्रॉम this और कौन सा फोर्स लगेगा? नॉर्मल रिएक्शन, वो इस साइड लगेगा। और कोई फोर्स नहीं लग रहा है इस पे। नो, इसे हम कंपोनेंट्स में स्प्लिट करेंगे। तो अगर ये थीटा है तो मान लीजिए कि ये हमने हॉरिजॉन्टल के पैरेलल में एक लाइन ड्रॉ किया है, ये थीटा है तो इसको भी थीटा होना पड़ेगा। सो ये अगर एफ आर है तो कंपोनेंट्स में अगर स्प्लिट करें तो ये बनेगा एफ आर कॉस थीटा और यहाँ एफ आर साइन थीटा।
एफ आर गया। सिमिलरली इसे भी हम कंपोनेंट्स में स्प्लिट करेंगे। तो अगर ये थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा बनेगा, क्योंकि ये फ्रिक्शन वाले लाइन, फ्रिक्शन फोर्स वाले लाइन और नॉर्मल रिएक्शन का लाइन 90 डिग्री पे है, 90 degree to each other form कर रहा है, तो ये थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा बनेगा। और अगर ये 90 माइनस थीटा है तो ये एंगल को देख लीजिए, ये 90 माइनस थीटा है तो ये थीटा बनेगा, क्योंकि अगेन ये और ये 90 डिग्री पे है, तो ये 90 माइनस थीटा तो ये थीटा बनेगा। सो ये एन है तो ये बनेगा एन कॉस थीटा कंपोनेंट्स में, और ये एन साइन थीटा, एन गया। तो ये अगर स्किड ना करे उसके लिए क्या क्या होना पड़ेगा, ये फोर्स और ये फोर्स तो इक्वल होना ही पड़ेगा। अपार्ट फ्रॉम दिस, ये जो फोर्स जो इस तरफ लग रहा है, this should be balanced by pseudo force. अच्छा, स्यूडो फोर्स किस तरफ लगता है वो ब-, मैं बता दूं आपको। स्यूडो फोर्स हमेशा लगता है away from the centre of the circular path. तो ये जो कार का centre of the circular path होगा वो यहाँ नहीं होगा। बहुत बच्चों को लगता है कि cent-, centre of the circular path यहाँ होगा या कहीं यहाँ होगा या यहाँ होगा। जी नहीं, कार का जो सर्कुलर मोशन है वो कुछ ऐसा है, ऐसे था या फिर, अ, ऐसे था। तो in that case centre of the circular path यहाँ कहीं होगा, इस लाइन पे कहीं होगा, है ना। तो स्यूडो फोर्स जो लगेगा वो away from the centre of the, uh, circular path लगता है, तो स्यूडो फोर्स इस तरफ लगेगा। ये इमेजिनरी फोर्स होता है नॉन इनर्शियल फ्रेम में जब हम स्टडी करते हैं तो, तो स्यूडो फोर्स इस तरफ लगेगा। सो अगर ये स्किड न-, नहीं करता है तो this force should be balanced by this plus this and this plus this should be balanced by this force. So आइए दोनों का इक्वेशन बना लेते हैं। ये बनेगा N cos theta equal to M G plus F R sine theta. So यहां से एम जी इक्वल टू आएगा N cos theta minus F R sine theta. ये इक्वेशन वन वन मान लीजिए। दूसरा इक्वेशन इसके लिए बनाएंगे। So pseudo force M V square by R होता है, M V square by R equal to N sine theta plus F R cos theta. ये आपका इक्वेशन टू हो गया। दोनों इक्वेशंस को अगर हम डिवाइड कर दें, अ, two divide by one, so that V हमें ऊपर मिलेगा न्यूमरेटर में टू डिवाइड बाई वन। सो ये आ जाएगा M V square by R divide by M G equal to N sine theta plus F R cos theta divide by N cos theta minus F R sine theta. ये एम गया। ओके, फ्रिक्शन फोर्स का फॉर्मूला होता है F R equal to mu N. ये एन नॉर्मल रिएक्शन होता है और ये म्यू कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन होता है जो गिवन होता है। सो, हम यहाँ पे पुट करेंगे एफ आर का वैल्यू म्यू एन, तो ये बन जाएगा N sine theta plus mu N cos theta by N cos theta minus mu N sine theta. तो एन कॉमन लेकर के हम कट कर सकते हैं यहां और यहां। एन यहां से भी कॉमन आ जाएगा, एन यहां से भी कॉमन आ जाएगा, एन एन कैंसिल हो जाएगा। नाउ इसे हम डिवाइड करेंगे कॉस थीटा से, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को कॉस थीटा से हम डिवाइड करेंगे, तो ये आ जाएगा tan थीटा प्लस वन, क्योंकि ये कॉस थीटा से डिवाइड होगा तो tan थीटा बन जाएगा, और ये कॉस थीटा से डिवाइड होगा तो ये म्यू बचेगा यहाँ पे, और यहाँ पे कॉस थीटा से डिवाइड करने से ये बनेगा one minus mu tan theta. So ये वी स्क्वायर को छोड़ करके आर और जी को आर एच एस में हम भगा दें तो v इक्वल टू आएगा root under root on both side अगर हम कर दे तो, क्योंकि ये वी स्क्वायर है, हमें v फाइंड करना है, तो v इक्वल टू आएगा रूट अंडर आर और g उस साइड चला चला जाएगा न्यूमरेटर में, तो ये बन जाएगा R G mu plus tan theta upon one minus mu tan theta. So ये फॉर्मूला है मैक्सिमम स्पीड का। इससे ज़्यादा अगर स्पीड बढ़ाया तो कार स्किड कर जाएगा।